छत्तीसगढ़ महिला पर्यवेक्षक हिंदी से पूछे जाने वाले प्रश्न देखेंगे तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं MCQ general Hindi grammar MCQ का, जो आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। फूल शब्द में कौन सा है? फूल कौन सा शब्द है? तत्सम, तद्भव, देशस या विदेशस? तो इनमें जो आंसर दिए हैं बहुत लोगों ने इनका आंसर बिल्कुल सही है ब, जो आपका होगा, ठीक है, तद्भव। फूल कौन सा शब्द है? तद्भव, ठीक है। चलिए, भ वर्ण का उच्चारण का स्थान होगा। भ वर्ण का उच्चारण का स्थान कौन सा है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। दंत, कंठ, मूर्धा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर आपका होगा बिल्कुल द, क्योंकि जो है ना ये आपका इनमें से कोई नहीं है। भ वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? ये आप लोगों ने पढ़ा है, क, च, ट, त, प, यानी कि ये जो कंठव्य, तालव्य, मूर्धा वाला जो होता है ना उच्चारण, उनमें से आपका होता है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा, अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो अंतस्थ व्यंजन मात्र चार प्रकार के होते हैं, तो इसमें ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो इसका आंसर उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, इसका आंसर डी होगा। अंतस्थ व्यंजन चार प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं? य, र, ल और व। ये जो चार प्रकार के होते हैं अंतस्थ व्यंजन, ये है आपका होगा, ठीक है। जितने भी हिंदी से मौखिक प्रश्न पूछे जा रहे हैं, यही प्रश्न आपके एग्जाम में ऐसे ही देखने को मिलेगा। पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा ऐसी प्रैक्टिस सेट करने के लिए। अब देखिए, निम्न में से सघोष अल्प प्राण है, तो सघोष अल्प प्राण है तो कौन सा होगा आपका? द, जो कि सघोष अल्प प्राण है, ठीक है। निम्न में से असत्य कथन होते हैं, तो देखिए स्वर, देखिए एग्जाम में पूछता है कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो आप बताएंगे स्वर तेरह प्रकार के नहीं होते ना, स्वर आपका ग्यारह प्रकार का लेता है, वो भी व्यापम है ना। तो स्वर तेरह प्रकार के नहीं होगा, मैं बार बार बता रहा हूँ, व्यापम हमेशा ग्यारह लेता है, तो याद रखिएगा। तो चलिए हम इसको मिलान करते हैं। स्वर बारह प्रकार के होते हैं, बिल्कुल गलत, क्योंकि असत्य कथन पहचानना है हमें। तो स्वर को दो भागों में बांटा जाता है, बिल्कुल सही है, स्वर को दो भागों में बांटा जाता है। कौन कौन सा है? एक लघु स्वर और दूसरा है दीर्घ स्वर, ठीक है। जिन स्वरों को बोलने से अधिक समय लगते हैं उसे दीर्घ स्वर कहा जाता है। याद रखना, एग्जाम में पूछ सकता है कि दो दीर्घ स्वर किसे कहा जाता है, तो जिन स्वरों को बोलने में अधिक समय लगता है उसे दीर्घ स्वर कहा जाता है। जिन ह में जिन स्वरों को बोलने में कम समय लगे उसे ह्रस्व स्वर कहा जाता है। तो मान लीजिएगा यहाँ पर जो अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो आप बताएंगे मात्र ग्यारह प्रकार के होते हैं, वो भी व्यापम इसको सजेस्ट करता है। कई लोग एग्जाम में ले लेते हैं कि सर ये तेरह आएगा, अरे भाई तेरह है, लेकिन उसमें अम और आहा को छोड़ कर लिया गया है ना, तो व्यापम उसको नहीं लेता है ना। चलिए ए स्वर है तो ए कौन सा स्वर है हमेशा याद रखना, ए आपका दीर्घ स्वर होगा ना कि ह्रस्व स्वर, है ना। आपका आंसर ए होगा। एक ऐसा स्वर है जिनका वाणी में बोलने में ए ऐसा लग जाता है, यानी कि दीर्घ स्वर, लंबा स्वर लगता है। हिंदी शब्दकोश के क्रम की प्रारंभिक ध्वनि है आपका नासिक्य। जो हिंदी का शब्दकोश होता है ना आपका क्रम, जो प्रारंभिक ध्वनि होती है नासिक्य, यानी कि नासिक्य का मतलब होता है नाक से निकलने वाली ध्वनि, ठीक है। शब्दकोश में शब्द प्रथम आने वाला शब्द कौन सा है, तो इनमें से देखिए रंग, रुई, रकम या रहीस। तो शब्दकोश में ऐसा शब्द जो आपके आने वाला पहला शब्द है रंग, क्योंकि उसमें अंग की मात्रा लगी हुई है रंग, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। मूल स्वर कितने प्रकार के होते हैं, देखिए मूल स्वर आपका चार प्रकार का होता है। कई बच्चे यहाँ पर तीन प्रकार के बोल रहे हैं, होता नहीं है। देखिए मूल स्वर आपका चार प्रकार के होता है, अनार क्या, आम क्या, इमली की और ई के, इस प्रकार आपका मूल स्वर होगा। मतलब ऐसा स्वर जो मूलतः यानी कि जो क्रमवार होता है, ठीक है। उच्छिप्त ध्वनि का प्रयोग किसने शब्द में हुआ है, उच्छिप्त, उच्छिप्त शब्द पूछा गया है तो उच्छिप्त में लड़ाई आएगा, क्योंकि जो लड़ाई है आपका उच्छिप्त ध्वनि का प्रयोग इस शब्द में हुआ है, ठीक है। इसका आंसर होगा डी, ठीक है। निम्न में से घोष वर्ण कौन सा है, तो घोष वर्ण आपका होगा ज, ठीक है। कौन सा होगा, ज एक घोष वर्ण है, क्योंकि देखिए ज आपका आता है बार बार घोष वर्ण में, ठीक है। आपने तो पढ़ा होगा वर्णमाला, उसमें एग्जाम में पूछता है हिंदी वर्णमाला में आयोग व ध्वनियों की संख्या कितनी होती है, तो आप बताएंगे दो। कल आपके लिए हम लाएंगे हिंदी का वर्णमाला से क्वेश्चन, जिसमें एग्जाम में दो से तीन नंबर वही प्रश्न पूछे जाते हैं। आप सभी के लिए लास्ट प्रश्न लेकर आए हैं कि निम्न में से तत्सम शब्द को ढूंढिए। तो तत्सम होता है आपका तद्भव और तत्सम, तत्सम आपका संस्कृत शब्द होगा और तद्भव आपका होता है हिंदी, ठीक है। तद्भव आपका हिंदी होगा। तो तत्सम और तद्भव हिंदी पहचाने का ट्रिक हम लेकर आएंगे कल के क्लासेस में। तो चलिए यहाँ पर तैल जो है आपका तत्सम होगा, तैल क्योंकि इसमें दो मात्रा लगी हुई है उसको तत्सम कहा जाता है। तत्सम, तद्भव और हिंदी जो आता है ना उसको हम लेकर आएंगे कल के ट्रिक क्लास में, ठीक है। ये सभी आपका हिंदी रूप होगा, ये है ना तंदुल ये भी होगा, लेकिन तैल जो है आपका तत्सम शब्द है, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। ऐसी और भी नेक्स्ट टाइम में वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा, सर हमें नेक्स्ट पार्ट चाहिए। आपका पार्ट वन वीडियो था, पहली बार हम हिंदी क्लास लेकर आए हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, है ना। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अगर आप वर्णमाला से अगर क्वेश्चन चाहते हैं तो दो से तीन नंबर वहीं से प्रश्न पूछता है। अगर आपको हिंदी से प्रश्न चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा कि सर हमें नेक्स्ट पार्ट चाहिए। वीडियो आपको अच्छा लगा।